आज के डिस्कशन की स्टार्ट करते हैं एक क्वेश्चन के साथ। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि कौन सी ऐसी सरकार की एजेंसी है जो पिछले पांच साल में लगभग हर रोज न्यूज में रही है, तो क्या होगा आपका जवाब? और मैं चाहूंगा कि आप सब लोग इसका जवाब दें। तो the answer is enforcement directorate यानी कि ईडी। ईडी दोस्तों एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो डील करती है मनी लॉन्ड्रिंग के साथ, और साथ ही साथ अगर मान लो फॉरेन एक्सचेंज लॉज के साथ कुछ ना कुछ उसके वायलेशंस होते हैं तो उनके ऑफेंसेस को इन्वेस्टिगेट करना ये ईडी की जिम्मेदारी है। ईडी आती है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत, जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है उसके अंदर ये काम करती है एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बन जाती है। इसी तरह की इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक लैंड फ्रॉड केस के रिगार्डिंग ईडी पहुंची जो आपके झारखंड के चीफ मिनिस्टर हैं हेमंत सोरेन जी के घर पर। हेमंत सोरेन जी उनसे भी एक कदम आगे निकले, उन्होंने कहा कि नहीं ये चीज़ तो पॉलिटिकली मोटिवेटेड है एंड इस वजह से वो अपने घर पर ही नहीं थे। तो ईडी की जो टीम थी बहुत लंबे टाइम तक वेट करती रही, बारह घंटे से भी ज़्यादा उनके घर के ऊपर बाहर ही डेरा लगाकर बैठ गए, पर कहीं ना कहीं अभी भी उनका ट्रेस नहीं मिल पाया है कि आखिर झारखंड के सीएम है कहाँ पर। तो दोस्तों डेट है आज की 30 जनवरी 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। 30 जनवरी आप जानते होंगे मार्टियर्स डे के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन हमारे जो फादर ऑफ द नेशन है महात्मा गांधी जी, उनकी पुण्य दिवस के रूप में हम इस दिन को यहाँ पर देखते हैं। इस दिन के ऊपर ना आप जानते होंगे कि उनकी जो टीचिंग्स थी महात्मा गांधी जी की, जैसे नॉन वायलेंस, ट्रुथ, ये सब अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। सेकेंड अक्टूबर को हम international day of non violence के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, आप सभी जानते होंगे, जो कि गांधी जी का जन्म दिवस भी होता है। 30 जनवरी के दिन नथुराम गोडसे के द्वारा महात्मा गांधी जी को दिल्ली का जो बिरला भवन है वहां पर तीन बार उनको शूट किया गया, जिस वजह से महात्मा गांधी जी की डेथ हमें देखने को मिलती है। तो ये कुछ चीजें थी जो हमें आज के बारे में पता होनी चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। एंड एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमें पढ़ना है that is with regards to ECOWAS. Sir ECOWAS तो हमने पहले भी पढ़ा था। हाँ जी बिल्कुल पहले पढ़ा हुआ है, पर यहाँ पर कुछ नई डेवलपमेंट्स हुई है, हमें वो समझनी है। इकोवास को पहले तो ये समझो हम क्या कह रहे हैं, इसका फुल फॉर्म क्या है, economic community of West African states. Africa हम जानते हैं और उसके वेस्टर्न साइड पे आएंगे तो हमें कुछ कंट्रीज देखने को मिलती हैं। ये कंट्रीज ने आपस में एक कम्युनिटी बना ली है, क्योंकि आप खुद नोटिस करो ना यार, ये जब इस तरह से छोटी छोटी कंट्रीज हैं, कुछ बड़ी कंट्रीज भी हैं इनके अंदर, अगर आपस में इन्होंने एक दूसरे के साथ मिलजुल कर काम किया तो ये जो पूरा रीजन है ना ये अपने आप में डेवलप हो पाएगा। तो यहाँ पर इनके काफी अच्छे खासे ट्रेडिंग रिलेशनशिप है, एक तरह का ट्रेडिंग यूनियन इन्होंने बना रखा है, आपस में लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड कैसे बढ़ना चाहिए उसके लिए काम कर रहा है, और ये पूरा का पूरा रीजन अपने आप में आत्मनिर्भर या फिर सेल्फ सफिशिएंट बन पाए उसके लिए इकोवास हमें देखने को मिलता है। ठीक है सर, ये बात तो हमें क्लैरिटी है कि हाँ कि क्यों इकोवास बना था। ओके, पर हुआ पता क्या, पिछले कुछ समय के अंदर ना यहाँ पर बहुत सारे मिलिट्री कू वगैरह देखने को मिलते हैं, तख्ता पलट जिसको बोलते हैं। हाँ सर, वो बात भी सही है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक यहाँ पे आप गिनी देख पा रहे हो, ये देखो इधर इधर रेड में, हाँ ठीक है दिख गया सर। उसी तरह से यहाँ पे आपको बुर्किना फासो देखने को मिलेगा, ठीक है, आपको माली देखने को मिल रहा है, बिल्कुल सर, और नाइजर, नाइजर का तो सर हमने डिस्कशन भी बहुत डिटेल में किया था, सही बात है। अब यहाँ पर ना पिछले कुछ समय के ऊपर क्या हुआ है, मिलिट्री कू हुआ है, जैसा मैंने आपको बताया। अब जब मिलिट्री कू होंगे तो बाकी देशों को ये पसंद नहीं आएगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अब उस वजह से क्या हुआ ना, इन देशों को ना सस्पेंड किया गया इकोवास के द्वारा कि नहीं यार हम आपकी जो मेंबरशिप है उसको सस्पेंड कर रहे हैं कुछ समय के लिए। अब इसमें से ध्यान रखना, इसमें से जो जो तीन देश है इधर वाले, ये देखो ये जो तीन देश हैं, नाइजर, अल्जीरिया और बुर्किना, अल्जीरिया नहीं सॉरी, नाइजर, माली और ये अल्जीरिया को हटाते हैं, नाइजर, माली और बुर्किना फासो, ये तीन देशों ने बोला है कि चलो ठीक है आपने हमें सस्पेंड किया है, हम खुद ही क्विट कर रहे हैं, ठीक है ना, हम विड्रॉ कर रहे हैं इकोवास से, समझ रहे हो। पहले तो सस्पेंशन हुआ था, अब इन्होंने बोला कि नहीं हम छोड़ ही रहे हैं ECOWAS, so they have quit the ECOWAS. ध्यान रखना गिनी को सिर्फ सस्पेंड किया गया है, बाद में गिनी वापस से पार्ट बन जाएगा, ठीक है ना, बट यहाँ पर बाकी तीनों ने यहाँ पे इसको क्विट कर दिया है। और इन्होंने क्या बोला है ना, इन्होंने बोला है कि भाई हम अपना खुद का बनाएंगे। ये जो तीन देश हैं आपके, बुर्किना फासो, माली और नाइजर, इन्होंने बोला है कि हमने ना अपना खुद का एक अलायंस बनाया है जिसका नाम है अलायंस ऑफ साहिल स्टेट्स। तो ये कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो बेसिकली जो आपको पंद्रह देश देखने को मिलते हैं ना इकोवास के अंदर, अब उसमें से आप नोटिस करोगे जो मैंने आपको अब तीन देश बताए, चाहे आप उसमें नाइजर की बात कर लो, आप बात कर लो बुर्किना फासो की, एंड साथ साथ आप जो माली की यहाँ पे बात कर रहे हो, ये तीनों देशों ने यहाँ पे इसको क्विट कर दिया, इन्होंने अपना खुद का बना लिया है। गिनी में ध्यान रखना, गिनी अभी इस अलायंस का पार्ट नहीं है, अलायंस ऑफ साहिल का, इसका पार्ट अभी नहीं है, हो सकता है फ्यूचर में बन जाए, बट ये कुछ चीजें जो आपको पता होनी चाहिए थी। थोड़ा इकोवास में बारे में और डिस्कशन करूं तो इसके आपको हेडक्वार्टर्स नाइजीरिया के अंदर देखने को मिल जाएंगी। पंद्रह देश इसके अंदर हमें देखने को मिलते थे, पर अभी यहाँ पे चेंजेस हमें देखने को मिले जैसे मैंने आपको बताया अभी। एक बहुत फेमस ट्रीटी है ट्रीटी ऑफ लागोस, उसके अंतर्गत ये बना था 1975 के अंदर। तो काफी पुरानी ये संस्था आप इसको मान सकते हो, किस तरह से आपस में इकोनॉमिक टाइज को बढ़ाया जा पाए। इंडिया के भी इकोवास के साथ रिश्ते काफी अच्छे रहे हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर नोटिस करो, अगर हम बात करते हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जो परमानेंट सीट है, तो वहां पर इकोवास भी हमें यहाँ पे सपोर्ट करता है कि हम भी जो अभी पी फाइव है ना, उसके साथ ही साथ इंडिया को भी यहाँ पे सीट मिलनी चाहिए यूएनएससी की, ठीक है। बाकी इंडिया ने भी लाइन ऑफ क्रेडिट इनको अच्छा खासा दिया हुआ है, बहुत सारी इंडियन कंपनीज यहाँ पे पार्टिसिपेशन करती हैं एनर्जी, टेलीकॉम, ट्रांसपोर्टेशन के अंदर। एंड कहीं ना कहीं जो हमारा जी ट्वेंटी का मुद्दा भी था साउथ साउथ कॉपरेशन का, वहां पर भी इकोवास हमारे साथ मिलकर काम कर रहा है। बाकी इकोवास के अंदर इंडिया ऑब्जर्वर स्टेटस है इंडिया का, तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो आपको पता होने चाहिए।
आगे चलते हैं, एसिड रेन के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। एंड I am sure आपको पता होगा, आपने एनवायरनमेंट के अंदर पढ़ा होगा, बट अभी न्यूज़ क्या है कि ईरान के ऊपर ना बहुत बड़ा एक खतरा आया है एयर पोल्यूशन का और एसिड रेन का। दोस्तों एसिड रेन होती क्या है? देखो आप लोग ना जानते हो जैसे एसिड होता है, एक चीज होती है न्यूट्रल और एक होता है जो आपके बेस वगैरह होते हैं, ठीक है। अब अगर मान लो जो बारिश आ रही है वो एसिडिक है तो उसको हम एसिड रेन बोल देंगे। अब आप बोलोगे सर पर हमें पता कैसे लगेगा कि कौन सी रेन एसिडिक है या कौन सी नहीं है? वो पता लगता है हमारी उनकी जो पीएच वैल्यू होती है। आप जानते होंगे कि जैसे ही किसी चीज का जो पीएच वैल्यू है वो सात से नीचे आने लग जाती है, अकॉर्डिंगली वो एसिडिक देखने को मिलता है। बिल्कुल। तो अगर हमारी जो बारिश आ रही है, एसिड रेन जो हो रही है, अगर उसकी पीएच वैल्यू चार के आसपास जनरली हम देखते हैं ना 4.2, 4.3 जनरली इस रेंज में देखने को मिलती है, तो हम उसको एसिड रेन बोल देते हैं। कई बार आपने ताजमहल का सुना भी होगा कि ताजमहल की जो कलरिंग थी, जो कलर था पहले, वो काफी हद तक अब क्रीमिश हो चुका है बिकॉज एसिड रेन वहां पे होती है। पर ये एसिड बनता कैसे है? देखो एसिड बनता है आपका जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये जब कहीं ना कहीं आपके व्हीकल से निकलते हैं या फिर आप फॉसिल फ्यूल को बर्न करते हो या आपकी इंडस्ट्रीज, ऑयल रिफाइनरीज, वहां से सल्फर डाइऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन ऑक्साइड निकलते हैं, तो कल को क्या होगा, वो एटमॉस्फेयर में जाएंगे, एटमॉस्फेयर में जाएंगे, कहीं ना कहीं ऊपर जाकर वो वाटर ड्रॉपलेट्स के साथ डिसॉल्व हो जाएंगे, और जैसे ही वो वाटर ड्रॉपलेट्स जो डिसॉल्व हुई हैं उनसे जब पानी निकलेगा, जब वो बारिश की फॉर्म में हमारे धरती पर पहुंचेगा, तो उसी को हम क्या बोल देंगे, एसिड रेन। तो मैंने आपको सोर्सेज भी बता दिए और इसकी पीएच वैल्यू क्या होती है ये भी आपको बता दी। और इसके नेगेटिव इंपैक्ट देखो आप खुद ही समझ गए हो कि वहां की जो बायोडाइवर्सिटी है उसके ऊपर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट आएगा, जो पानी है वो पीने लायक नहीं रहेगा, बैक्टीरिया वगैरह को डिस्ट्रॉय कर देगा जो एसिड रेन आती है, एंड कहीं ना कहीं इसका फॉरेस्ट के ऊपर, इकोसिस्टम्स के ऊपर बहुत इंपैक्ट आता है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो देखो ये ग्लोबल कंसर्न इसलिए बन जाता है क्योंकि आप खुद देखो, ऐसा नहीं है कि जैसे हम अभी ईरान की बात कर रहे हैं ना, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये ईरान को इंपैक्ट करेगा, नहीं, उसके आसपास के देश जैसे पाकिस्तान, उसको भी इंपैक्ट करेगा, ठीक है ना, क्योंकि आप नोटिस करो एसिड रेन तो सब जगह हो रही है। बाकी आप नोटिस करो कोरोसिव होता है, जैसे मैंने आपको ताजमहल का एग्जाम्पल भी बताया, एंड साथ साथ इससे लोअर विजिबिलिटी भी होती है। तो इसको खत्म करने के क्या तरीके हैं या ठीक करने के क्या तरीके हैं? देखो जब मान लो आपके इंडस्ट्रियल कंबशन हो रहा है, तो जो आपकी गैसेस वगैरह वहां पे प्रोड्यूस हो रही हैं, अगर उनमें से हम सल्फर डाइऑक्साइड को हटा दें तो डेफिनेटली क्या होगा, फिर एटमॉस्फेयर के अंदर सल्फर डाइऑक्साइड जाएगा ही नहीं। तो जो फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन है ना, इसके माध्यम से हम ये चीज करने की कोशिश करते हैं। बाकी जिस जगह के ऊपर एसिड रेन गिरी, जैसे मान लो किसी लेक या रिवर के ऊपर एसिड रेन आ गई, तो हम एसिड को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं लाइमिंग के प्रोसेस से। तो ये एक चीज हो गया कि मान लो आपने पाउडर्ड लाइम या फिर लाइमस्टोन डाल दिया उसके अंदर, इससे क्या होगा, पानी का पीएच बढ़ गया जो कि कम हो गया था बिकॉज ऑफ एसिड रेन। बाकी इंडस्ट्रीज और व्हीकल से आप कहीं ना कहीं एमिशंस को कम करोगे तो वहां से भी होगा। इसके अलावा ना जैसे फॉर एग्जांपल आपको ईनेट देखने को मिलता है, acid deposition monitoring network in East Asia.
ये क्या है, ये कुछ सरकारें साथ में आई हैं ताकि एसिड रेन के लिए कम करने के लिए साथ में काम किया जा पाए। तो ऐसे कुछ एफर्ट्स भी देखने को मिल जाते हैं जो कि अच्छा काम कर रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is first national conference on promotion of seaweed cultivation. Sir ये सी वीड क्या होता है? देखो आपने कभी <clears throat> समुद्री घास या फिर समुद्री शैवाल के बारे में सुना होगा। हाँ सर सुना तो है पर देखा नहीं है, कोई बात नहीं अभी दिखा देते हैं। ये देख पा रहे हो, ये दरअसल में क्या ग्रो किया जा रहा है? देखो ये एक तरह की समुद्री घास है, समुद्री शैवाल इसको बोलते हैं, ठीक है। सर इसका फायदा क्या है इस चीज का? देखो एक्चुअल में है क्या ना कि ये जो चीज इन्होंने यहाँ पे ग्रो करी समुद्र के अंतर्गत, ये जो घास ग्रो करी सीवीड जिसको हम बोलते हैं, इसके बहुत बहुत सारे फायदे होते हैं। बहुत सारे हमारे ऐसे ना गांव वगैरह में देख रहा था, बहुत सारी अच्छी अच्छी केस स्टडीज हैं जहां पर ना मान लो, अगर मान लो मछलियां जो फिशेज होती हैं, अगर मान लो कम होगी तो बहुत सारे जो लोग हैं ना वो अपने घरों को छोड़ के किसी दूसरी जगह जा रहे थे। पर ओवर द टाइम उन्होंने ये नोटिस किया कि नहीं यार, सी वीड की अगर हम खेती करें ना तो अपने आप में हमें बहुत हेल्प कर सकता है। सर वो कैसे? अरे ये जो सी वीड्स होते हैं ना ये फूड के अंदर यूज होते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आप लोगों ने कभी इस, अ, फलूदा आइसक्रीम खाई है? देखो मुझे तो बहुत पसंद है। ये फलूदा बनता कैसे है? क्या आप कभी ये देखा कि कैसे ये थिक कैसे हो रहा है? नहीं सर हमने नहीं देखा। इस फलूदा के अंदर देखो ये सी वीड पड़ता है। और आपने जो जेलीज देखी है, जेलीज, हाँ सर वो जेलीज मतलब खाने में थोड़ी अजीब सी लगती हैं, ठीक है ना, आप समझ गए होंगे मेरा कहने का अर्थ क्या है। वो जेली बना कैसे, मतलब उसके अंदर भी ये चीज पड़ रही है। आपकी लैब्स के अंदर आपके कई बार जो आप केमिकल्स यूज करते हो उसके अंदर पड़ती है, आपके पेपर, आपके पेंट, आपके कार्डबोर्ड, इस तरह से बहुत सारी चीजों के अंदर पड़ती है। ओके सर इसके तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं बिल्कुल। और इस वजह से ना ये जो किसान यहाँ पे इसको ग्रो कर रहे हैं इनकी आमदनी बहुत ज्यादा बढ़ी है। बाकी और छोड़ो, इस सी वीड को जब आप एक्सट्रैक्ट करोगे तो यहाँ पर आपके अलग-अलग मेडिसिन के अंदर इसका यूज होता है। आपकी जो गॉइटर कैंसर है उसको ट्रीट करने के अंदर इसका यूज होता है। आपकी बहुत सारी पर्सनल एप्लीकेशंस के अंदर यूज होता है। इससे बाद में इसको, अ, इसमें से कुछ चीजें एक्सट्रैक्ट की जाती हैं जिसको आप एग्रीकल्चर के अंदर एज अ, अ, जो होता है ना, आप केमिकल की तरह, केमिकल नहीं बोलना चाहिए, आपके जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह होते हैं वो प्रोवाइड करने के लिए दिया जाता है। तो अपने आप में इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। बाकी ऐसा भी देखा जा रहा है कि इसके माध्यम से आप बायोप्लास्टिक बना सकते हो, तो कहीं ना कहीं प्लास्टिक को रिप्लेस करने के अंदर भी इसका सी वीड का बहुत इंपॉर्टेंट यूज हो सकता है। तो इस तरह से बहुत बहुत सारे बेनिफिट्स हमें यहाँ पे इसके देखने को मिल जाते हैं। तो अभी क्या हुआ है, कच्छ गुजरात के अंदर ना नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई उसकी, जिसको चेयर किया गया है union minister of fisheries animal husbandry and dairying के द्वारा। ये आप देख पाओगे कि इनकी यहाँ पे, अ, ये चीज देखने को मिलती है, ठीक है ना। बहुत सारे यहाँ पे डिस्कस किए गए कैसे इनको यहाँ पे सीवीड कल्टीवेशन कैसे करनी है, ये कुछ मेथड्स हैं, मोनोलाइन, ट्यूबनेट, राफ्ट, इसके माध्यम से हम ये सीवीड डेवलपमेंट कर रहे हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया सीवीड क्या है, माइक्रो मैक्रोस्कोपिक एल्गी, जहां पे एक ऐसा प्लांट बेसिकली जहां पे प्रॉपर रूट, स्टेम्स और लीव्स नहीं है, ठीक है। बहुत तेजी से ये ग्रो होते हैं, ठीक है। मैरीन और शैलो कोस्टल वाटर्स में आपको देखने को मिल जाते हैं, ब्रैकिश वाटर्स होते हैं, तो वहां पर इनकी ग्रोथ काफी अच्छी होती है।
एंड आपके इसके यूजेस तो आप समझ ही गए हो। होता क्या है ना, यहाँ पे अलग अलग तरह की एल्गीज होती हैं। ग्रीन एल्गी हो गया जिसको क्लोरोफाइटा बोलते हैं, ब्राउन एल्गी हो गया जिसको फाइफाइटा बोलते हैं, red algae, Rhodophyta and blue algae, इस तरह की अलग अलग एल्गीज आपको देखने को मिल जाएंगी। इंडिया में आपको बहुत सारी रेड एल्गीज भी, ब्राउन एल्गीज भी और आपको ग्रीन एल्गीज भी देखने को मिल जाती हैं। और मैंने आपको इसके यूजेस तो आपको बता ही दिए। बाकी आप नोटिस करो हमारा इतना बड़ा जो कोस्टल है, ठीक है ना, आप तमिलनाडु की बात कर लो, आप गुजरात की बात कर लो, आप केरला की बात कर लो, सब जगह आपको ये देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो अपने आप में हमारे जो फिशरमैन हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। बाकी अगर आप नोटिस करो बहुत सारे सी वीड्स के थ्रू हमें विटामिन्स हो गया, आपके मिनरल्स हो गया, फाइबर हो गया, ये देखने को मिल जाते हैं। बाकी कैंसर फाइटिंग एजेंट्स के अंदर ये काम आते हैं, ठीक है, गॉइटर कैंसर को ट्रीट करने के लिए इसको यूज किया जाता है। बाकी इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट इसका फायदा ये भी है कि एक्चुअल में ये क्या करते हैं ना, ये कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करते हैं अपना खाना बनाने के लिए। अब कार्बन डाइऑक्साइड यूज होगी, ऑक्सीजन कहीं ना कहीं बढ़ेगी, उससे हमारा एनवायरनमेंट को भी बहुत बहुत ज़्यादा फायदा है। बाकी आप जैसे मैंने आपको बताया आपके फार्मास्यूटिकल्स के अंदर, cosmetics, cardboard, paper, paint, process food, इन सब के अंदर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत कुछ अच्छे बेनिफिट्स, इनफैक्ट आपके टूथपेस्ट में भी अगर आप देखोगे ना तो टूथपेस्ट में भी आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत टाइम पहले मैंने एक टूथपेस्ट के रिगार्डिंग एक चीज़ बताई थी, ठीक है, किसी ने कमेंट भी किया था कि आपके टूथपेस्ट पे नमक है या नहीं है, ठीक है। तो नमक नमक तो है चलो, पर साथ साथ सी वीड भी है इसके अंदर, हमारे टूथपेस्ट के अंदर, ठीक है ना। बाकी मैंने आपको बताया प्लास्टिक के रिगार्डिंग भी ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। तो ये कुछ फायदे हैं इसके। बाकी इंडिया अभी तक ना सिर्फ चौंतीस हजार टन का ही प्रोडक्शन कर रहा है, सिर्फ इतना ही। और हमारी कोशिश क्या है कि 2025 तक इसको 1.12 मिलियन टन तक हम इसकी प्रोडक्शन को ले जाएं, ऐसा हमारा टारगेट है। और सरकार ने इसके लिए 640 करोड़ का यहाँ पे पैकेज भी दिया हुआ है। दुनिया भर की बात करें तो 35 मिलियन टन का प्रोडक्शन हो रहा है, पर इंडिया सिर्फ चौंतीस हजार टन, बहुत पीछे हम यहाँ पे, अपने आप में बहुत एक बहुत बड़ा पोटेंशियल है। तो इंडिया के पोटेंशियल के लिए क्या होगा कि लगभग nine point seven million ton of seaweed इतना प्रोडक्शन का हमारा पोटेंशियल है, ऐसा central marine fisheries research institute के द्वारा यहाँ पे बताया गया है। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve. देखो एक्चुअल में ना क्या हुआ है, एक अडल्ट मेल टाइगर को यहाँ पर आ, मतलब रेस्क्यू करने के लिए एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया था यहाँ से नागार्जुना श्रीशैलम टाइगर रिजर्व के द्वारा। तो थोड़ा इसको समझते हैं। देखो टाइगर रिजर्व तो इंडिया में बहुत हैं, पर क्या आप ये जानते हो कि इंडिया का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो the answer is what? Answer is Nagarjuna Srisailam tiger reserve. दरअसल में ना आपकी यहाँ पे आप इसको देख पाओगे, ये आपका नागार्जुना श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है, ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश इन दो स्टेट्स के अंदर ये लाई करता है। यहाँ पर टोटल पांच डिस्ट्रिक्ट्स हैं इन, इन दोनों स्टेट्स के अंदर, वहां पर आपको ये देखने को मिल जाएगा। पर सर यहाँ से तो हमें पता है सर कृष्णा रिवर भी निकलती है, बिल्कुल ठीक बात है। जो आपकी कृष्णा रिवर है ना वो इस नागार्जुना श्रीशैलम टाइगर रिजर्व को बाइसेक्ट करती है, बीच में से निकलती है, और इंडिया का सबसे बड़ा तो है ही है। बाकी सर आप सोचोगे सर ये नाम आया कहाँ से, नागार्जुना सागर श्रीशैलम। देखो यहाँ पर ना इस रीजन के अंदर दो बहुत बड़े डैम्स हैं, एक डैम का नाम है नागार्जुना सागर डैम, दूसरे का नाम है श्रीशैलम डैम।
अब इन्हीं दोनों डैम्स के नाम के ऊपर इसका नाम पड़ गया नागार्जुना श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। ठीक है, यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे सर यहाँ तो हमें ईस्टर्न घाट्स देखने को मिलती हैं। यस वी नो दैट। तो आंध्र प्रदेश के अंदर ईस्टर्न घाट्स हैं वहां पर आपको नल्लामल्ला हिल्स आपको देखने को मिलती हैं। मैंने पहले पढ़ाया हुआ नल्लामल्ला हिल्स के बारे में, तो वहीं पर ये लोकेटेड है। 1983 के अंदर इसको यहाँ पे टाइगर रिजर्व का स्टेटस मिल गया था। तो ये कुछ पॉइंटर्स हैं जो आपको जानने चाहिए। बाकी मैंने आपको बता ही दिया किस तरह से इसका टोटल एरिया 3727 किलोमीटर आपको स्क्वायर किलोमीटर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको दो wild life sanctuary, Rajiv Gandhi wild life sanctuary और Gundla Brahmeswaram wild life sanctuary, ये भी आपको देखने को मिल जाएंगी। बाकी मेजर अगर हम बात करें Bengal tiger, Indian leopard, wild dog, sloth bear और वॉल्फ आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी वेजिटेशन की अगर हम बात करें तो उसमें भी डिफरेंट तरह की वेजिटेशन है, tropical dry moist deciduous vegetation आपको देखने को मिल जाएगी। एंड कुछ ट्रीज की बात करें तो नल्लामाडी, चिरुमनु, बिलुडू और येपी, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। बात करें सर अगर प्रोजेक्ट टाइगर की, तो प्रोजेक्ट टाइगर आप जानते होंगे कि 1973 के अंदर स्टार्ट किया गया था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के से as a centrally sponsored. Sponsor तो आप जानते हो दोनों तरफ से पैसा आ रहा है, सेंटर से भी और आपका स्टेट से भी। यहाँ पे कोशिश यही है कि हम टाइगर को किस तरह से कंजर्व कर पाएं। एनटीसीए है ना, जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, वो एडमिनिस्टर करती है इस प्रोजेक्ट टाइगर को। दरअसल में एनटीसीए है क्या? ये एनटीसीए है हमारी एक स्टैट्यूटरी बॉडी। स्टैट्यूटरी बॉडी मतलब ये एक्ट से बनी हुई बॉडी है। सर कौन सा एक्ट है हमारा? अरे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, और कौन सा, इसमें क्या पूछने वाली बात है, ठीक है, उससे थ्रू ये बनी हुई है। एक्ट ये है, पर बनी कब है ये? ये बनी 2006 के अंदर, ठीक है, establish in 2006 under this particular act. अब एक चीज आपके दिमाग में आएगी, सर एनटीसीए को चेयर कौन करता है? अरे आप बताओ, सारी चीजें मैं थोड़ी बताऊंगा कि कौन चेयर करता है। बहुत ईजी आंसर है, हमारे जो मिनिस्टर हैं कौन से, ministry of environment forest and climate change, जो इसके मिनिस्टर होंगे ना, वो यहाँ पर इसके चेयरपर्सन होंगे। और वाइस चेयरपर्सन कौन होंगे? वो इसी मिनिस्ट्री के जो आपके मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं, ठीक है, जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट होंगे ना ministry of environment forest and climate change के, वो इसके वाइस चेयरपर्सन देखने को मिल जाएंगे। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे आपको यहाँ पे इसके रिगार्डिंग पता होने चाहिए। आगे चलते हैं, north east first naturopathy hospital. अब ये क्या चीज़ है? देखो असम के जो चीफ मिनिस्टर हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं, ठीक है ना, बहुत अजीब अजीब से बयान भी दिए उन्होंने पिछले दिनों के अंदर, बट एनीवेज उनमें नहीं जाएंगे। पर इनके द्वारा first yoga and naturopathy hospital in north east की फाउंडेशन रखी गई है। अब आप नोटिस कर पाओगे जब हम बात करते हैं नेचुरोपैथी की, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपका योगा, आपका massage, acupressure, acupuncture, chemotherapy, magnetotherapy, physiotherapy, hydrotherapy, ये सब अलग अलग थेरेपी यहाँ पे इनके द्वारा दी जाएंगी। तो अपने आप में आप नोटिस करो, योगा हो गया, नेचुरोपैथी हो गया, आपके बहुत सारे आजकल लोगों को हार्ट की डिजीज वगैरह होती हैं, बहुत सारी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होती हैं, उन सभी चीज़ों को टैकल करने के लिए, लोगों की वेलनेस को और इम्प्रूव करने के लिए ये जो पर्टिकुलर आपका नेचुरोपैथी हॉस्पिटल है ना, ये यहाँ पर आपको मदद करेगा। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे इस चीज़ के रिगार्डिंग जिनकी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके साथ में अगर आप नोटिस कर पाओगे ना, तो यहाँ पर ये जो आपका हॉस्पिटल होगा, ये आपको इन पेशेंट सर्विसेज भी, आउट पेशेंट भी और डे केयर सर्विसेज भी देगा। देखो दरअसल में होता क्या है ना, जैसे ओपीडी, ओपीडी आप जानते होंगे, वो होता है आउट पेशेंट।
एक्चुअली क्या होता है, ओपीडी के अंतर्गत आप कुछ रूटीन चेकअप्स वगैरह कराने जाते हो, ठीक है ना, कुछ डायग्नोस्टिक आपके टेस्ट वगैरह होते हैं वो कराने जाते हो, तो वो सब आते हैं आउट पेशेंट। बहुत लंबा टाइम आप रहते नहीं हो, आप दिन में जाते हो शाम को वापस आ जाते हो। इन पेशेंट के अंदर जो होता है ना, आपका थोड़ा लंबा प्रोसेस होता है। मान लो जैसे सर्जिकल कुछ करवाना हो, चाइल्ड बर्थ का काम हो, मेडिकल ट्रीटमेंट हो, कोई इंटेंसिव वाला, तो वो होता है इन पेशेंट के अंदर। तो ये जो सारी अलग अलग तरह की सर्विस है, इन पेशेंट भी, आउट पेशेंट भी और डे केयर भी, ये सारी आपके कौन दे रहा है, मतलब देगा, ये देगा आपका C R I Y N. अरे C R I Y N क्या है? अरे इसी हॉस्पिटल का नाम है, ठीक है ना, आपका central research institute of yoga and naturopathy, ठीक है, तो वही इसका नाम है। तो लगभग 100 करोड़ की इसमें इन्वेस्टमेंट हुई है। कहाँ पर आया है ये? असम के डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि नॉर्थ ईस्ट का पहला नेचुरोपैथी हॉस्पिटल हमें असम में देखने को मिल गया है। दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। इसी डिस्कशन के बेसिस के ऊपर कुछ मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। एक होमवर्क कल वाले टॉपिक का है, तो इसका आंसर भी आप मुझे डेफिनेटली बताओगे, बाकी को तो बताना ही बताना है, राइट। कल जो होमवर्क दिया था उसका आंसर देख लेते हैं। एक था वैंडरिंग अल्बेट्रोस के बारे में, तो क्या इसका आईयूसीएन स्टेटस लीस्ट कंसर्न था? अरे नहीं, इसका आईयूसीएन स्टेटस था वल्नरेबल, तो ये स्टेटमेंट हमारी हो जाती है गलत, ठीक है। तुवालू की बात करें तो क्या अटलांटिक ओशन के अंदर था? नहीं सर, ये तो हमने पढ़ा था, this was in Pacific Ocean. मैंने बताया भी था, एक साइड ऑस्ट्रेलिया भी आपको दिखाया था मैप के अंदर। कोल्हापुर की बात करें तो प्रिंसली स्टेट की तरह कंटिन्यू किया until India's independence in 1947। This is indeed the correct statement. आज का होमवर्क क्या रहेगा सर एमसीक्यूज के अंदर? देखो आज का होमवर्क स्कीम्स के रिगार्डिंग होगा आपका। एक है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, इसके बारे में थोड़ा देखो, ठीक है। दूसरा आपका होमवर्क रहेगा गोवर्धन स्कीम के बारे में। दोनों स्कीम्स के ऊपर है, पर क्वेश्चन थोड़े से टफ है, ठीक है ना। अगर ढंग से पढ़ाई करिए तभी इसको मतलब अच्छे से कर पाओगे, बट कोशिश जरूर करना आंसर करने की, ट्राई करना एलिमिनेट करने की, या जैसे भी आप कर पाओगे आंसर तक पहुंचने की कोशिश जरूर करना, ठीक है। आगे चलते हैं, कल जो होमवर्क दिया था उसको डिस्कस कर लेते हैं एनजीटी के बारे में, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। देखो जब मैं बात करता हूँ ना एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ये बनी थी किससे? एक एक्ट के थ्रू, एनजीटी एक्ट 2010। ट्रिब्यूनल्स का काम आप जानते ही हो, बेसिकली कुछ केसेस होते हैं उनकी इफेक्टिवली उनको हैंडल करने के लिए, स्पेशलाइजेशन के लिए ये चीज बनती है। अब जैसे फॉर एग्जांपल एनवायरमेंट प्रोटेक्शन हो गया, ठीक है ना, फॉरेस्ट कंजर्वेशन हो गया, पोल्यूशन के लिए कंपनसेशन वगैरह मिलना हो गया, ये सारे कामों के लिए यहाँ पर एनजीटी ये काम देखता है। तो ये जो बात कह रहे हैं ना कि air pollution, noise pollution, industrial pollution, waste disposal, इनके साथ ये डील करता है। आंसर आपका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा बात करें कि यहाँ पर कह रहा है कि सुओ मोटो इसके पास पावर नहीं है। सुओ मोटो मतलब अपनी मर्जी से। एक तो होता है कि आप गए कोर्ट के पास या फिर आप गए ट्रिब्यूनल के पास, आप बोले कि भाई ये इसने मेरे साथ ये कर दिया। पर एक होता है कि एनजीटी, ठीक है ना, खुद अपनी अंतरात्मा की आवाज सुने और बोले कि नहीं यार हमें ये चीज ठीक करनी है, तो आंसर इज यहाँ पे ये चीज कर सकता है, यहाँ पे इसके पास सुओ मोटो पावर है, it can take action on its own. ऐसा नहीं है कि हर किसी को अपना केस लेके आना है। तो ये जो बात कर रहा है इट डज नॉट, नहीं भैया इसके पास है पावर। तो सेकंड आपका गलत है, इसने पूछा था इनकरेक्ट, तो इनकरेक्ट भैया सिर्फ सेकंड वाला है।
राइट। दूसरा क्वेश्चन की बात करें, इयोंग के रिगार्डिंग मैंने आपको एक होमवर्क दिया था। एक्चुअली में पता क्या हुआ है, अभी देखो 26 जनवरी गई, बिल्कुल सर 26 जनवरी के अंदर आपने देखी होगी, आपने परेड वगैरह देखी होगी, वहां पर ना ये मणिपुर की आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पर एक्चुअल में ना इस मणिपुर के जो थीम था उसके अंदर पता क्या शो किया गया, पहले आप मुझे ये बताओ इस 26 जनवरी की थीम क्या थी। आप जानते हो सर नारी शक्ति थी, वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में हमने डिस्कस किया। और मणिपुर का ये जो आपको टैबलू देखने को मिलता है ना, ये एक्चुअल में उसी का एक एग्जाम्पल था। दरअसल में है पता क्या कि मणिपुर के अंदर ना एक मार्केट है, उसको मदर्स मार्केट से नाम से भी जाना जाता है। एक्चुअल में मदर्स मार्केट तो हम बोलते हैं, पर इसका नाम क्या है, इमा कैथल। ये मार्केट का नाम है जिसको मदर्स मार्केट बोलते हैं। ये पूरी रूप से महिलाएं ही इस मार्केट को चलाती हैं। ओह दैट्स इंटरेस्टिंग सर, ठीक है। और ऐसा बोला जाता है कि दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है जो सिर्फ महिलाएं चलाती हैं, और ये 500 साल पुरानी है। तो इस बार के मणिपुर के टैबलू के अंदर यही देखने को मिला, ठीक है। अब इसमें ना ये आप नोटिस कर पाओगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, एक महिला यहाँ पर मणिपुरी लूम के थ्रू कपड़ा मतलब वो कर रही है, क्लोथ्स को वीव कर रही है। इसी मणिपुरी लूम का नाम क्या है, इयोंग। समझे इस बात को? तो अपने आप में काफी न्यूज में था तो मैंने सोचा डिस्कस कर लूं। तो इयोंग जो आपसे पूछ रहा है ना, वो कुछ नहीं, वो एक ट्रेडिशनल मणिपुरी लूम है। तो इसका correct answer option number A बन जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW OnlyIAS Official पर जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके अपनी प्रिपरेशन को आप भी बेहतर बना सकते हो। तो दोस्तों keep working hard, thank you very much for the discussion.